बात करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन प्लान के, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसी मॉडल को डिस्कस करेंगे जिसका साइज़ है थर्टी क्रॉस थर्टी, तीस बाई तीस में प्लान मैंने क्रिएट किया है। बहुत ही बेहतरीन प्लान है। फ्रंट एलिवेशन की बात करें तो आपको बेस्ट देखने को मिलता है और ये थ्री साइड क्लोज्ड है, तीनों साइड ये दोस्तों आप देख पा रहे होंगे क्लोज्ड है और सिर्फ फ्रंट से ही मैंने ओपन किया है, फ्रंट से ही ओपन है, सामने से आपका रोड निकला हुआ है और इसके बाद ये पूरा मॉडल मैंने डिजाइन किया है। जिसका फ्रंट एलिवेशन की बात करें तो वेल डेकोरेटेड मैंने क्रिएट किया है। हालांकि आपको है ही सिंपल ही प्लान, बस थोड़ा सा जो मेन मैंने फ्रंट एलिवेशन किया है इसमें थोड़ा सा आपको पैसा लगाना पड़ेगा, नहीं तो ये पूरा सिंपल प्लान ही है। अभी आपको मैं जब समझाऊंगा तब आपको समझ में आ जाएगा कि लो बजट में थर्टी क्रॉस थर्टी में कैसे आप house plan with three bedroom late bath वगैरह क्रिएट कर सकते हैं। तो बने रहे इस वीडियो में लगातार। मैं हूं पवन झाकड़ और आप देख रहे हैं अपना चैनल Small House Plan। अगर आपने अभी तक Small House Plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा दें, इससे आने वाले सभी वीडियो आप लगातार देख सकें। दोस्तों Small House Plan पर आपको लगातार अपडेटेड नए नए डिजाइन, नए नए मॉडल्स मिलते रहते हैं। जो मैं आपको आज डिस्कस करूंगा वो प्लान तीस बाई तीस का है। तो सबसे पहले इस प्लान को मैं थर्टी फीट इसका विड्थ चौड़ाई है और थर्टी ही इसकी लेंथ है, लंबाई है। तो अगर हम बात करें इसके फ्रंट एलिवेशन की, तो ये देखिए मैं जूम करके आप दिखाता हूँ इसका पूरा डिज़ाइन कैसा आपको देखने को मिलने वाला है। तो सबसे पहले इसके अगर हम ग्राउंड फ्लोर की बात करें तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर है और ये इसके मैं जूम करके दिखाता हूँ, इससे आपको इसका रियलिस्टिक भी देखने को मिल जाए। ये विंडो का डोर है, चारों तरफ फ्रेम मैंने क्रिएट किया है और ये विंडो है क्योंकि फ्रंट में दो बेडरूम है इसीलिए मैंने विंडो फ्रंट में दिया है। और ये आपका पिलर है जो आप देख पा रहे हो, नॉर्मल सा पिलर, उसमें टाइल्स को इस्तेमाल किया है, इधर भी किया है। और ये आपका फ्रंट का डिजाइन है। ये फ्रंट से रोड है, स्टेयर्स के माध्यम से आप ऊपर चढ़ेंगे, आपको पहले एक पोर्च टाइप का मिलता है, बारंदा टाइप का मिल जाता है। दोनों तरफ मैंने देखिए प्लांटेशन किया है जो कि डेकोरेशन का पार्ट है। आप स्टेयर्स के माध्यम से ऊपर जाएंगे तो आपको ये एक बड़ा सा एक बालकनी टाइप का मिलता है, फ्रंट में बारंदा टाइप का मिलता है। अगर दोस्तों आपको इसका फ्रंट एलिवेशन अच्छा लगा तो वीडियो को अभी लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और ये देखिए इसका मेन डोर है, मेन डोर ये है, लेकिन जैसे आप इस पोर्च में आते हैं तो दोनों तरफ जो लेफ्ट और राइट साइड कॉर्नर पर आपके बेडरूम है उसको जाने के लिए डोर बाहर से दिया है और विंडो भी बाहर से ही है। ऐसा ही बिल्कुल सिस्टम इस तरह पे डोर और विंडो। तो फ्रंट वाले जो बेडरूम उसमें आपको दो विंडो मिलती है, एक अंदर से एक फ्रंट से बाहर से, जो डेकोरेशन मैंने क्रिएट किया है इसलिए ये आपको लग रहा होगा, जब मैं जूम करके दिखाऊंगा तो आप उसको समझ में आ जाएगा ये विंडो कैसे क्रिएट किया है। ये एक विंडो है, उसके चारों तरफ फ्रेम बना हुआ है और ऊपर भी एक फ्रेम टाइप का बना दिया है। तो ये तो दोनों बेडरूम की बात हो गई फ्रंट की। इसके बाद आप जैसे एंट्री करते हैं मेन डोर से अंदर तो आप यहाँ से देखिएगा आ जाते हैं इस वाले पूरे पोर्शन में। तो ये आपका एक बड़ा सा लॉन देखने को मिलता है। इसके बाद इस कॉर्नर पे एक बेडरूम मिलता है जिसके लिए डोर और विंडो मैंने यहाँ से दिया है। और फर्स्ट और सेकेंड जो आपके रूम है उसके बीच में लेट एंड बाथ का एरिया मैंने कवर्ड किया है। इसके बाद इस साइड की अगर बात करें तो इधर से स्टेयर्स मैंने दी है और ये आपका किचन का एरिया है, काफ़ी बड़ा सा किचन मैंने क्रिएट किया है। और ये आपका एक बॉल सॉरी लॉन टाइप का निकल आता है, डाइनिंग एरिया टाइप का निकल आता है जो मैंने क्रिएट किया है। तो इस बेडरूम की बात करें तो तीन बेडरूम के साथ बड़ा सा एक लॉन यहाँ पर है, पोर्च एरिया भी मिलता है, साथ साथ डाइनिंग एरिया भी मिलता है, एक बड़ा सा किचन, लेट एंड बाथ और स्टेयर्स मिलती है। स्टेयर्स के नीचे आप अपना स्टोर रूम छोटा सा बना सकते हैं, यहाँ पर नल वगैरह भी लगवा सकते हैं, पानी की व्यवस्था कर सकते हैं। तो ये इंटीरियर हो गया। अगर हम बात करें अंदर तीन बेडरूम आपको समझ में आ गया हो। फ्रंट की बात करें तो मैं इसे जूम करके दिखाऊंगा आपको, जिससे आपको इसका रियलिस्टिक भी देखने को मिल जाए। ये जो आपका फ्रंट डिजाइन है, ये देखिए ब्लैक कलर का चारों तरफ बॉर्डर है, इसके बाद ये डिजाइनिंग है। तो ये विंडो की डिजाइन है ओवरऑल पूरी, ये देखिएगा पूरा ये मैंने यहाँ पर क्रिएट किया। तो ये पूरा आपका तीस बाई तीस फीट में ग्राउंड फ्लोर बन जाता है। अगर हम बात करें इसके फर्स्ट फ्लोर की तो ये इसका फर्स्ट फ्लोर है। फर्स्ट फ्लोर पर चारों तरफ मैंने साढ़े तीन फीट तीन फीट का बाउंड्री और ये गुमटी बना दिया स्टेयर्स को ढकने के लिए। जब वही नीचे स्टेयर्स है ऊपर आएगी तो बरसात में पानी नहीं जाएगा। अगर हम आप इसके रेलिंग की बात करें तो रेलिंग भी नॉर्मल सी है, बीच में मैंने ग्रिल यूज की है, उसमें कुछ डिजाइनिंग के पर्पज़ से चीज़ें क्रिएट कर दी हैं। इधर भी ये बॉक्स बना दिए हैं डिजाइनिंग के पर्पज़ से। ये आपका विंडो है, छोटे छोटे विंडो लगे हैं डिजाइनिंग के पर्पज़ से, और ये भी ओवल टाइप का आपका डिजाइनिंग के पर्पज़ से चीज़ें क्रिएट की हैं। तो ये पूरा ग्रिल जो है एक नॉर्मल ग्रिल, बस फ्रंट में थोड़ा सा वेल डेकोरेट कर दिया है, इससे यही ग्रिल आपके घर को एक नया लुक दे रही है। तो ये पूरा तीस बाई तीस में जो मॉडल बनकर रेडी हुआ, कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं और सर वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। और मैं बता दूं, मैंने दोस्तों पेड सर्विस से इस्तेमाल चालू की है। अगर आप इसे इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सअप पर कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा नंबर व्हाट्सअप का डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, लेकिन वहाँ पर पेड यूजर ही कांटेक्ट करें, जो पेड सर्विस का इस्तेमाल करना चाहते हैं वही कांटेक्ट करें। तो पूरा मॉडल कैसा लगा जरूर बताएं, साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। कोई भी डाउट रह जाता है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। मॉडल किसी भी टाइप का बनवाना चाहते हैं तो वो भी कमेंट करके बता सकते हैं। तो इस वीडियो को लाइक कर दें और small house plan चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे अपडेटेड वीडियो नए नए मॉडल्स आपको लगातार मिलते रहें। Thanks for watching.